Hello friends, welcome back to Anitacooking. और आज मैं आपके साथ ब्रेकफास्ट रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत बहुत ज़्यादा हेल्दी है और हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है। बच्चों के नखरे चढ़े रहते हैं कि दूध नहीं पीना है या कोई हेल्दी चीज़ नहीं खानी है, तो आप इस मिल्क को बना के दे सकते हो, तो आपके बच्चे बहुत प्यार से पी लेंगे और बहुत ही ज़्यादा उनके लिए हेल्पफुल भी रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए रेसिपी की ओर चलते हैं। तो मैंने यहाँ पर रात में ही थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को भिगो के रख दिया था और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी मुनक्का ले ली है और एक गिलास दूध ले लिया है। लेकिन इनमें कितने ही सारे ड्राई फ्रूट्स ऐसे हैं जिनमें बीज होते हैं अंदर से, तो उनको निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं मुनक्का की। मुनक्का बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, बच्चों को खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। लेकिन इसके अंदर बारीक बारीक बीज होते हैं, तो हमें इसका milk sek बनाना है। तो सबसे पहले हम इसके बीज निकाल लेते हैं। तो इसमें बहुत बारीक बारीक से बीज होते हैं और जो ब्लेंड करने में नहीं आते हैं, हमारे दूध के टेस्ट को ख़राब कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मुनक्का के अंदर के सारे बीज निकाल लिए हैं। ये देखिए, इस तरह के बीज होते हैं और बहुत ही हार्ड भी होते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर बारी आती है जो हमारे ये खजूर है, नॉर्मल भाषा में हम इसको छुआरे बोलते हैं। तो ये सूखे हुए खजूर होते हैं जो कि मैंने रात में इनको भिगो दिया था और अब ये फूल चुके हैं। तो इनको मैंने काट लिया और उसके अंदर के बीज निकाल लिए हैं और जो बादाम होते हैं उनके छिलके उतार लिए हैं। और ये मुनक्का है जिसके मैंने बीज निकाले थे और काजू है और थोड़े से अखरोट और पिस्ता मैंने ले लिए हैं। अब हम क्या करते हैं, सारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं हमारे, इनको एक मिक्सिंग जार में डाल लेते हैं। तो हमें इनका एक बहुत ही बढ़िया सा बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बनाना है। तो ये मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को मिक्सिंग जार में डाल लिया है। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा दूध डालेंगे, बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे, थोड़ा ही डालेंगे ताकि इसका एक अच्छा सा पेस्ट बन सके। देखिए इस तरह का पेस्ट बन चुका है इसका। तो ये थोड़ा सा भी दरदरा हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, इसमें से थोड़ा सा पेस्ट निकाल लेते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर दो लोगों के लिए ये milk sek बना रही हूँ। तो मैंने आधा पेस्ट एक बाउल में निकाल लिया और आधा यहाँ पर रख लिया है। अब मैंने इसमें दूध डाल दिया है, तो एक गिलास जूस हमारा इसमें बनके तैयार हो जाएगा। तो ये मैंने सारा पेस्ट यहाँ पर पीस लिया है, यानी कि उसको ब्लेंड कर लिया है। और यहाँ पर मैंने दो गिलास दूध तैयार कर लिया है, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ। थोड़ा सा मैं इनको गार्निश कर रही हूँ पिस्ता और बादाम के साथ। और मैंने सुबह के ब्रेकफास्ट में यहाँ पर दो लड्डू, जो ओट्स के लड्डू है, और ओट्स के लड्डू की रेसिपी मैं पहले ही अपने चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहे तो वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सुबह ही सुबह का हेल्दी और टेस्टी ब्रेकफास्ट तैयार है, देखिए। और अगर आप मुझसे कुछ सवाल पूछना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। तो फ्रेंड, रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।